यहाँ पे आप देख सकते हैं कि घर में आने जाने के लिए एक छोटी सी इस्टेर यानि की सीड़ी बनाई गई थी और इस्टेर यानि की सीड़ी बनने की कुछ दिनों बाद आप देख सकते हैं कि सीड़ी और वाल के बीच में गैप आ गया तो इस gap में उनका पैर भी फर सकता है और वे गिर सकते है तो यहां पर कुश्चन उखता है कि इस stair को बनाते समय mystery से ऐसी कौन सी गलती हुई जिसके कारण wall और stair के बीच में कुछ इस तरीके से gap आ गया तो चलिए हम आपको कुछ example के माथ्यम से practical तरीके से बताने की कोसिस करते हैं बड़ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी सिब शोटी सी request की प्लीज वीडियो को like कर लीशे और यदि आप इस channel पर नए हो तो channel को subscribe कर well icon प्रिस कर लीशे जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की notification आप सभी को मिलते रहे तो इस stair को आप ध्यान से देख सकते हैं कि घर में आने जाने के लिए एक छोटी stair बनाए गई थी और stair बनाने के कुछ दिनों बाद आप देख सकते हैं कि दीवाल और stair के बीच में कुछ इस तरीके से gaping आदी तो इस stair को बनाते समय मिस्त्री दोरा की गई गलती की बात करें तो मिस्त्री ने इस stair को बनाते समय सिंपली इसी दीवाल के बगल से इंट जोड़कर और इसके साथ साथ थोड़ी सी सट्रिंग करके इस stair की ढलाई कर दी यह दिवाल पहले से बनी हुई हो और दीवाल के बगल में आप stair बना रहे हो तो इस situation में एक बहुत ही important work होता है यदि आप उस work को नहीं करोगे तो आप ये लिख के ले लीजिए कि 100% दीवाल और stair के बीच में कुछ इस तरीके से cracking आ जाएगी तो यदि हम उस work की बात करें तो आप देख सकते हैं कि पुरानी दीवाल में यदि आपको stair बनानी है या फिर कोई भी दीवाल जोडनी है तो उस situation में पुरानी दीवाल में जहां पर भी कोई दूसरा member टच करेगा वहाँ पर कुछी तरीके से पुरानी दीवाल को तोड़ लिया जाता है एक्जामपल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही पुरानी दीवाल है और इसी पुरानी दीवाल में हमें एक नई दीवाल जोडनी है तो एसी situation में हम इस पुरानी दीवाल में जहां पर भी नई दीवाल जुड़ेगी यानि कि पुरानी के बीच कुछ ही से गैप या फिर क्रेक नहीं आएगा तो इस इस्टेयर को डीवाल के साथ बनाते समय सेम यही गलती त्हुफ इस Stair को किसी भी तरह की कटिंग करके जोडा नहीं गया, Simply इसी दीवाल के बगल में Stair को बना दिया गया, और जिसका दूस्परडाम यह हुआ कि वाल और Stair के बीच में कुछी से क्रैक आ गया, तो इस Stair को बनाने से पहले Simply Mason को यही करना था, कि जहाँ पर इस टेयर का इस्टिप दीवाल को टच करता वहाँ पर चौक से मार्किंग करके कुछ इस तरीके से दीवाल को 2-5 इंच तोड़ देते और तोड़ने के बाद दीवाल में जोडते हुए जब आप इस इस टेयर की ढलाई करते तो इस टेयर में कुछ इस तरीके से क्रेकिंग कभी नहीं आती यदि आप एक सिविल इंजीनियर है या फिर कॉंटेक्टर है या फिर आप मेसन है आप पुरानी दीवाल में या किसी भी मिंबर को जोड रहे हो तो वह मिंबर दीवाल में जहां पर भी टच करेगा वहां पर पुरानी दीवाल को कुछ इस तरीके से तोड लेना है और पुरानी दीवाल को तोडने की गहराई आपको मिनिमम टू इंच रखनी है तो यह ज़िया आप ऐसा करेंगे तो आप ये मान के चलिए कि आपकी जोड पर कभी भी क्रैकिंग नहीं आएगी और इसके साथ साथ कुछ इस तरीके से गैप नहीं आएगा सो उमीर है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इस श्टेयर को वनाते समय क्या गलती हुई जिसके कारण दिवाल और इस टेयर के बीच में कुछ इस तरीके से गैप आ गया चलते-चलते आप सभी के लिए एक कुश्यन है जैसे पुरानी दिवाल में योई हम कोई नया मिंबर जोडते हैं पुरानी दीवाल में कम से कम 2 इंच कुछी तरीके से पुरानी दीवाल को कट कर लेते हैं तो 2 इंच में कितना सेंटी मीटर होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर बताईएगा अभी के लिए वस इतना ही अपना ख्याल लखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी जादा ख्याल लखिए इसी भाव के साथ आप सभी से बेदा लेते हैं धन्यवाद